पंचायत चुनाव निरस्त के बाद घमासान, कांग्रेस चलाएगी पोल खोल अभियान, डैमेज कंट्रोल की बीजेपी की भी तैयारी, गांव-गांव नई बहस गरमाई। कहां तो मध्यप्रदेश में छह जनवरी से पंचायत चुनाव शुरू होने थे, लेकिन अब इसके निरस्त होने के बाद नई बहस गर्मा गई है। इस मौके को कांग्रेस भुनाने में जुट गई है। पार्टी का कहना है कि वो पोल खोल अभियान की शुरुआत करेगी। इसके लिए कांग्रेस गांव-गांव जाएगी। जल्द ही मंडल सेक्टर जिला अध्यक्षों के साथ बैठक भी होने वाली है।
जिस तरह इस पंचायत चुनाव कराने में इन्होंने गड़बड़ी की है, जो नियमों का उल्लंघन किया है, कि हम गांव-गांव जाकर, शहर जाकर जनता को बताएंगे और जनता के सामने इस बात की जाके पोल खोलेंगे कि किस तरह इन्होंने पंचायत चुनाव नया कराने का षड्यंत्र रचा और उस षड्यंत्र के तहत ये ये चुनाव रद्द हुए।
पंचायत चुनाव के रद्द होने के साइड इफेक्ट पर बीजेपी की भी सियासी तैयारी है। इसको लेकर सोमवार को ही बीजेपी ने बड़ी बैठक बुलाई थी। दस दिन में सौ बूथ कार्यक्रम की शुरुआत की। यानी बीजेपी को भी मालूम है कि विपक्ष नकारात्मक प्रचार में जुटेगा।
विस्तारक योजना हमारी योजना है और उसको लेकर के हम सबको जो एक जिम्मेदारी जिनको दी जाएगी वो दस दिवस तक सौ घंटे हम विस्तारक की भूमिका में रहेंगे और मुख्यमंत्री जी स्वयं भी आधे दिन विस्तारक की भूमिका में रहेंगे। बड़ी बात है, विस्तारक सिर्फ कार्यकर्ता या मंडल का अध्यक्ष या मंडल का पदाधिकारी नहीं होगा, सांसद विधायक भी होंगे, मंत्री मुख्यमंत्री भी होंगे। बड़ी बात है।
वैसे तो पंचायत चुनाव में पानी, बिजली, सड़क जैसे मुद्दों की गूंज होती थी, लेकिन इस बार चुनाव ही मुद्दा बना हुआ है। बहस का विषय है चुनाव निरस्त होने का जिम्मेदार कौन, ओबीसी आरक्षण विरोधी कौन, और इन सब के बीच एक कानूनी जंग भी लड़ी जा रही है।
नमस्कार, मैं हूं मनोज सैनी और हमारा आज का मुद्दा है अब चुनाव ही मुद्दा। आमतौर पर चुनाव में मुद्दों की गूंज होती है, लेकिन जब चुनाव ही मुद्दा बन जाए तो फिर सियासी गर्माहट भी बढ़ना तय है। पंचायत के निरस्त होते ही कांग्रेस इसकी पॉलिटिकल बेनिफिट लेने की ताक में है। वहीं भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस को एक्सपोज करने की तैयारी कर रही है। साथ ही बूथ स्तर पर रणनीति भी बनाई जा रही है। लेकिन बूथ पर कौन पहुंचाएगा, क्योंकि दोनों बात कर रहे हैं बूथ तक जाने की, भारतीय जनता पार्टी भी और कांग्रेस भी। बड़ी बात यह है कि कांग्रेस ये कह रही है कि हम पोल खोलेंगे और भारतीय जनता पार्टी ये कह रही है कि ये इनका पाप है, उसको जाकर हम जनता को बताएंगे। अब किसकी बात कौन मानेगा, लेकिन इसके रहते हुए ये दिखाई दे रहा है, क्या दो हज़ार तेईस की तैयारी चुनाव से लेकर चुनाव तक होगी? चलिए, यही हमारा मुद्दा है। मेरे साथ तीन मेहमान जुड़ रहे हैं। आशीष अग्रवाल जी हैं, प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के। आशीष जी, आपका बहुत स्वागत है। फिरोज सिद्दीकी जी है, प्रवक्ता कांग्रेस के। फिरोज जी, आपका भी स्वागत है। और सुशील शर्मा जी वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपका भी बहुत स्वागत है। आशीष जी, कांग्रेस पोल खोलो अभियान चला रही है और आप लोग कहते रहे हैं कि कांग्रेस ने सब कुछ किया है जिसके कारण चुनाव निरस्त हो गए। अब चुनाव तो निरस्त हो गए, आगे की रूपरेखा क्या होगी वो अलग मुद्दा है, क्योंकि तीन तारीख को इस पर सुनवाई भी होना है। पर उससे पहले कांग्रेस अपनी तैयारियों में जुट गई।
देखिए, कांग्रेस की तैयारी अगर होती है तो वो कैसे एक गुट किसी दूसरे गुट को निपटाए, इसके अधिक कांग्रेस की कभी तैयारी मैंने तो होते पिछले पंद्रह साल में देखी नहीं है। अब पोल वो क्या खोलेंगे जिनकी पोल खुद मध्य प्रदेश की जनता के सामने खुल गई। देखिए, बहुत स्पष्ट है कि भारतीय जनता पार्टी ने पंचायत चुनावों पे ध्यान देते हुए चुनाव घोषित करने के लिए अपना जो अध्यादेश है वो लाई। उसके बाद चुनाव आयोग ने चुनाव की तिथि तय की और कांग्रेस प्रत्याशित हार के कारण जगह जगह अदालतों का दरवाजा खटखटाती घूमी, जिसमें षड्यंत्र के तहत इन्होंने सत्ताईस प्रतिशत पिछड़े वर्ग से आरक्षण छीन लिया। अब आरक्षण छिना तो चूंकि भारतीय जनता पार्टी तो सामाजिक समरसता और सामाजिक न्याय से ही चुनाव चाहती थी, तो भारतीय जनता पार्टी ने पूरी प्रक्रियाएं की ताकि यह चुनाव नहीं हो और सर्वसम्मति से यह संकल्प लिया कि चुनाव होंगे तो सत्ताईस प्रतिशत पिछड़े वर्ग के आरक्षण के साथ ही होंगे।
हम्म
अब कांग्रेस बैकफुट पे है। कांग्रेस जो विवेक तन्खा जी और जो इनके सैयद जाफर प्रवक्ता है उनको बचाती घूम रही है, जो कभी कॉलर उठाने के मूड में थी, आज वो समझ नहीं पा रही है कि सत्ताईस प्रतिशत जो पिछड़ों को आरक्षण छिना तो इस दाग से, इस कलंक को धोएं कैसे। तो कांग्रेस तो ये असफल प्रयास करेगी, मध्य प्रदेश की जनता जानती है कांग्रेस ने सदैव चुनावों से मुंह मोड़ा।
जी
दूसरी बात, जब भी कांग्रेस जनता के बीच जाते हैं तो पंद्रह महीने के वो काले कमलनाथ के वो समय निकल के आता है जब इन्होंने किसानों को छला, बेरोजगारों को छला, तो ये जनता के बीच क्या जाएंगे। और बहुत हास्यास्पद है कि कांग्रेस बूथ की बात करती है। अरे कांग्रेस के पास तो राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं है चुनने को, मध्य प्रदेश में एक चेहरा नहीं है, क्योंकि नेता प्रतिपक्ष और पार्टी के अध्यक्ष एक ही व्यक्ति हैं, वो भी बहुत बुजुर्ग व्यक्ति हैं, और एक जो दूसरे बुजुर्ग व्यक्ति नजर आते हैं वो तो अलोकप्रियता की मिसाल है।
जी हम्म हम्म
तो कांग्रेस से बहुत ज्यादा आप अपेक्षाएं मत रखिए। ये तो जैसे कमलनाथ जी दिल्ली चले गए, दिग्विजय सिंह जी भी दिल्ली चले जाएंगे और आराम करेंगे। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता सतत जनता की सेवा में लगा रहेगा।
नहीं, लेकिन वो वो जी
अब हमने कुपोषण के लिए एक अभियान चुना है, संगठनात्मक तौर पे हमारा बूथ स्तर तक का कार्यकर्ता जाएगा, हमारा संगठन काम करता रहेगा और ये सोते रहेंगे।
ठीक, चलिए मैं जवाब ले लेता हूं। जी फिरोज सिद्दीकी जी, कैसे खोलेंगे पोल, कहां जाकर आप क्या बता देंगे? क्योंकि वो तो कह रहे हैं कि आपका करा धरा है सब, आपका पाप है जो जनता के सामने दिखाई दे रहा है। अब जनता को आप जाके क्या बता देंगे?
देखिए, आज भी सैयद जाफ़र ने एक बात कही कि भूपेंद्र सिंह जी को एक पत्र लिखा कि मेरी जो पिटीशन है उसमें खुलासा तो कर दीजिए, हम कब खा गए आरक्षण। चलिए पंचायत चुनाव हमने रुकवा दिए, नगरीय निकाय क्यों रुक गए?
हम्म
जी, जिस रोटेशन को लेकर ग्वालियर हाई कोर्ट ने, खंडपीठ ने ये निर्णय दिया कि छिहत्तर नगर निगम नगर पालिकाओं में आप रोटेशन प्रक्रिया को का पालन करिए। सरकार चली तो सुप्रीम कोर्ट चली गई। भाई हमने तो पहले दिन ही आपको चेताया था कि रोटेशन जो है संविधान में है। अब ये जो है इनके यहाँ पढ़े लिखे समझदार जो लोग हैं वो गवर्नर साहब से दस्तखत कराते हैं और असंवैधानिक काम करते हैं कि राज्य की जो सरकार है वो अध्यादेश के माध्यम से संविधान संशोधन कर रही थी। आप देखिए तो मतलब समझदारी की चीज़ें देखिए कि संविधान संशोधन भी जो है राज्य की सरकार अध्यादेश के माध्यम से कर रही थी। हम उस दिन भी चेता रहे थे, आज भी हमने कहा कि भाई ये संवैधानिक प्रक्रिया का पालन करिए। पूरी भारतीय जनता पार्टी जो है आज तक एक ऐसी कागज नहीं दिखा पाई जिस कागज में ये लिखा हो कि हमने आरक्षण का विरोध किया।
हम्म
हमने तो आरक्षण में रोटेशन की बात की थी जो दो हज़ार उन्नीस में किया था। जो गांव डूब गए, पानी में डूबे हुए हैं, जो गांव नगर पंचायत में मिल चुके हैं उनमें भी सरपंच चुना जा रहा है, यानी पानी में जो गांव डूबा है उसमें भी नगर पंचायत जो है सरपंच चुना जा रहा है।
नहीं तो ये ये सरपंच कौन चुन रहा था? आप चुन रहे थे या ये चुन रहे थे?
भाई इनको पता ही नहीं था ना।
क्योंकि पंचायत तो आपने बढ़ाई थी बारह से।
हाँ, तो हम हमने पंचायतें बढ़ाई थी और जो पंचायतें गांव में डूब गई थी या पानी में डूब गई थी या डूब क्षेत्र में आ गई थी, हमने उनको सबको ख़त्म कर दिया था और ख़त्म करके नया परिसीमन किया था।
अच्छा
इसीलिए किया था नया परिसीमन कि बारह सौ नई पंचायतें बनाई थी और जो पंचायतें नगर पंचायत नगर निगम नगरी नगर निगम का क्षेत्र में आके मिल गई या नगर पंचायत के क्षेत्र में आके मिल गई, उनको वार्ड बना दिए गए।
हम्म
तो वो हमने तो रिप्रेजेंटेशन जो था, प्रतिनिधित्व, वो पूरा रखा। अब भारतीय जनता पार्टी क्या जाके बताएगी? लोग वहाँ इंतजार कर रहे हैं कि भैया मुआवजा दो हमारा, हमारे जो लाखों रुपए खर्च हो गए हैं वो मुआवजा दो। जाओ तो आप सौ दिन के लिए, क्या जब बताने जाएंगे?
जी
ये स्वर्णिम मध्य प्रदेश बताने जाएंगे?
सौ घंटे सौ घंटे में सब बताने वाले हो।
सौ घंटे तक स्वर्णिम मध्य प्रदेश बताएंगे। हाँ, स्वर्णिम मध्य प्रदेश बताएंगे। तो आज ही नीति आयोग की रिपोर्ट आई है कि आप तीसरे नीचे से तीसरे पायदान पे हैं स्वास्थ्य के मामले में।
चलिए मैं लो मैं लो मैं लौटता हूँ मैं
तो आपके पास ना कार्यकर्ता बचा है, आपका कार्यकर्ता अब सुनता नहीं किसी की।
जी
संगठन जो है जीर्ण शीर्ण हो गया, अब तो सिंधिया सरकार है और एक शिवराज सरकार है, चल जाए जितनी।
चलिए मैं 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 लौटता हूँ फिर।
और और एक चीज एक चीज और, ये कह रहे हैं कमलनाथ जी बुजुर्ग हैं, तो मोदी जी क्या है, युवा हैं? बहत्तर साल का आदमी युवा होता है? मुझे बताइए तो बुजुर्ग की क्या डेफिनेशन है इनकी?
चलिए अब अब ये युवा युवा कौन युवा कौन है, ये अलग अलग है युवा। अभी तो आप लोग सब युवा बैठे मेरे साथ। चलिए जी सुशील शर्मा जी, बात हुई पंचायत चुनाव से लेकर अब ये दो हज़ार तेईस तक जा रही है, लेकिन दो हज़ार तेईस के बीच में पोल भी खुलेगी, एक दूसरे के ऊपर दिखाई भी देगा, यानी मुद्दों से अलग हटकर एक नया मुद्दा दिखाई दे रहा। पर क्या ये तेईस तक बना रहेगा? क्योंकि बीच में कई दफ़ा ऐसी चीज़ें होती है, चीज़ें बदल जाती है, लेकिन कांग्रेस जो कर रही है वो कर पाएगी?
देखिए मनोज जी, अभी आ, मुझे लगता है कि तीन तारीख को जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी उस पर भी बहुत सारी चीज़ें निर्भर करेंगी, क्योंकि दो तीन चीज़ें अगर आप देखें तो शुरू से ही ओ बी सी को लेकर जो है दोनों ही दलों का रवैया बहुत अच्छा नहीं रहा।
हम्म
जब इन्होंने आरक्षण दिया तो उन्होंने जो है आबादी सत्ताईस फीसदी राजपत्र में लिख दी, जिसके कारण जो है पूरी स्थिति पलट गई। और ये तो ऐसा अध्यादेश लाए जो विधि सम्मति नहीं था। अगर कांग्रेस के जाने से या किसी अन्य के जाने से आपका दिया हुआ आरक्षण रद्द हो जाता है तो ये आपका विधि सम्मत आरक्षण नहीं होगा। यदि विधि सम्मत होता तो कांग्रेस जाए या कोई भी जाए, क्यों आरक्षण रद्द होता?
हम्म
तो ये दोनों ही दल इस उस पूरे ओ बी सी के आरक्षण में उलझ गए हैं और इसी कारण जो है दोनों एक दूसरे के सिर पर ठीकरा फोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ये सबको मालूम है कि पचास परसेंट से ज़्यादा की आबादी मध्य प्रदेश की ओ बी सी की है। यदि उन और बहुत सारे उस ओ बी सी में बहुत सारे समाज बहुत ज़्यादा एक मतलब यूनाइटेड भी हैं, तो वो कहीं ना कहीं इस बात को लेकर गुस्सा ना हो जाए, आक्रोश ना फैल जाए, दल के प्रति जो है विरोध का स्वर ना हो जाए, इस कारण दोनों दल एक दूसरे की पोल खोलेंगे।
हम्म हम्म हम्म
अब ये जनता को तय करना है कि वो किसकी पोल पे जो है यकीन करती है और किसके खिलाफ जो है वो जाती है।
जी आशीष जी, आप लोग क्या बताएंगे? जैसा बात हो रही थी, बी डी शर्मा साहब भी ये कहे कि इनका करा धरा है सब, जिसको जाकर हम बताएंगे, वो कह रहे हैं कि हम पोल खोलेंगे, आप दोनों खोलने की बात कर रहे हैं। पर इसमें कहाँ दो हज़ार चौदह का आरक्षण पर आप आगे बढ़े और ये कहा कि दो हज़ार उन्नीस को रद्द किया जाता है, दो हज़ार चौदह के उस पर चुनाव होंगे, वो अध्यादेश अब वापस हो गया है और इसका जिक्र किया है बाकायदा राज्य निर्वाचन आयोग ने कि यदि आगामी दिनों में चुनाव होते हैं तो दो हज़ार उन्नीस के आधार पर होंगे, यानी इनका किया हुआ। फिर पोल कैसी खुली?
नहीं देखिए, पोल तो ऐसे खुलेगी कि भारतीय जनता पार्टी ने जब पंचायत चुनावों के समर्थन में अध्यादेश दे दिया था और चुनाव आयोग ने घोषित भी कर दिए थे, उस चुनाव प्रक्रिया में सत्ताईस प्रतिशत पिछड़ों को आरक्षण भी तय था।
आशीष।
अगर ये चुनाव कांग्रेस अगर सैयद जाफर और विवेक तन्खा जी नहीं जाते तो अदालत सुओ मोटो तो नहीं ले लेती, कोई ना कोई तो जाता।
हम्म
तो मेरे मित्र यह छुपा गए कि यह जो सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण पर स्टे मिला उसके याचिकाकर्ता कौन थे, वो किसकी अपील थी? वो मिस्टर विवेक तन्खा की अपील थी, वो मिस्टर सैयद जाफर की अपील थी। अब आपने, मुख्यमंत्री जी ने भी कहा था कि खुजा लिया और अब घाव हो गया तो आप रो रहे हो, तो सच्चाई तो यही है कि आपकी अपील पर अदालत के ये संज्ञान में विषय आया और अदालत ने उसमें स्टे दे दिया।
वैसे राज्य निर्वाचन आयोग ने राज्य निर्वाचन आयोग ने जो पत्र जारी,
और इसको एक कोइंसिडेंस क्यों माना जाए?
राज्य निर्वाचन आयोग ने जो पत्र जारी किया है उसमें लिखा हुआ सत्रह दिसंबर मनमोहन नागर।
इसको एक कोइंसिडेंस क्यों माना जाए कि महाराष्ट्र में कांग्रेस समर्थित सरकार है, वहां पर इन्होंने सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण दिया और वहां पर भी स्टे लगवा दिया।
जी
मध्यप्रदेश में जब इनकी दो हज़ार उन्नीस में सरकार थी तो सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण इन्होंने सत्ताईस प्रतिशत आबादी लिखित में कह के उस पर स्टे लगवाया, कोई वकील खड़ा नहीं किया। और भारतीय जनता पार्टी ने जब उस सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण को उसको एक प्रारूप दे दिया, उसको अमली जामा पहना दिया, तो उन्होंने षड्यंत्र के तहत कोर्ट में चले गए और घुमा फिरा के उस पर आपत्ति लगवा के इन्होंने उसको रुकवा दिया।
हम्म हम्म
तो पोल तो इनकी जनता में स्वयं स्वयं ही खुल गई है। अब बात आती है प्रतिबद्धता और भावना की। वो कौन नेता था जिसने विधानसभा के पटल पर सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण के साथ ही ये पंचायत चुनावों इसका प्रस्ताव लाए थे? वो हमारे नेता शिवराज सिंह चौहान थे और सर्वसम्मति से उसको पारित किया गया, परंतु नेता प्रतिपक्ष कमलनाथ ने मन नहीं होने के कारण उस पर हाथ खड़ा नहीं किया। अब इससे ज्यादा तो जनता के सामने मुझे लगता है बताने की आवश्यकता नहीं है। भारतीय जनता पार्टी का संगठन और कार्यकर्ता सदैव सतत जनसंपर्क में रहता है, वैसे ही रहेगा और कांग्रेसियों की पोल लगातार खोलता है, खोलता रहेगा।
जी। लेकिन फिरोज सिद्दीकी जी, आप जो कह रहे हैं कि पोल खोलेंगे, पोल खोलने के लिए गांव-गांव जाना होगा, घर-घर जाना होगा, जैसा आपका कहना है, उसके लिए एक टीम की आवश्यकता पड़ती है। अभी आपका जनजागरण अभियान चल रहा है, उसमें कई नेता वहां पहुंचे, तो क्या ये नया अभियान भी दिखाई देगा और इसके पीछे फिर लोगों की जरूरत पड़ेगी, लोग आपसे पूछेंगे, बताना पड़ेगा एक एक चीजें, थोड़ा मुश्किल नहीं है?
देखिए देखिए हम तो वैसे ही जन जागरण अभियान में गांव-गांव जा रहे हैं और मध्य प्रदेश में ही नहीं पूरे देश में जा रहे हैं, और इसको अब हमने बढ़ा लिया इस कार्यक्रम को। अब जब हम गांव-गांव जा रहे हैं, घर-घर जा रहे हैं, तो हम साथ में ये एक बिंदु भी लेके जाएंगे कि भारतीय जनता पार्टी की पोल खोलेंगे। इनको भारतीय इनको ये नहीं पता कि सोलह तारीख को जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई और उसमें मनमोहन नागर और संदीप पटेल संदीप पटेल नरसिंहपुर के जिला पंचायत अध्यक्ष हैं, वो भारतीय जनता पार्टी से हैं। मनमोहन नागर जो हैं वो भोपाल के जिला पंचायत अध्यक्ष हैं, वो भी भारतीय जनता पार्टी से। उन्हीं की याचिका पर ये जो है आरक्षण जो था वो निरस्त हुआ है पिछड़े वर्ग का। और दूसरी सवाल ये है, हम तो एक बात कहते हैं कि भाई मोदी जी पिछड़े वर्ग के प्रधानमंत्री हैं, ये बार बार कोर्ट आ जाता है कि पचास परसेंट से ज़्यादा आरक्षण नहीं दिया जा सकता।
गलत।
अरे भाई कांग्रेस पार्टी खड़ी हो जाएगी, आप तो संविधान संशोधन करा दीजिए, हम खड़े हैं ना आपके साथ। बोलिए आप, आज भारतीय जनता पार्टी बोले, आशीष अग्रवाल जी बोले कि हाँ हम संविधान संशोधन करने के लिए तैयार हैं। अगर संविधान संशोधन हो जाता है तो ये कोर्ट बीच में आएगी ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट थोड़ी संसद से बड़ा है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी
तो क्या संविधान संशोधन में सत्ताईस फीसदी आरक्षण की बात हो जाए?
बिल्कुल हो जाएगी। पचास परसेंट से जो जाके एक ब्लॉक लगा हुआ है और बार बार बहस होती है, कुछ राज्यों को छूट है, बिहार को बिहार को उड़ीसा को, तमिलनाडु में है साठ से ऊपर पैंसठ परसेंट है आरक्षण, लेकिन कुछ राज्यों में ये बार बार रुक जाता है।
हम्म
तो हम एक क्लियर गाइडलाइन इसकी बना लें संसद में जाके, क्यों नहीं कर लेते ये काम? हम तो उस दिन भी कह रहे थे, आज भी कह रहे हैं, मोदी जी कृषि कानूनों के लिए अध्यादेश लाते हैं, इसके लिए भी एक अध्यादेश लाते हैं।
मतलब एक एक नई लाइन एक नई लाइन खड़ी हो जाएगी। सुशील शर्मा जी अब ये जो कह रहे हैं कि संविधान में संशोधन करा दीजिए, वैसे हाँ मैं लौट रहा हूँ आशीष जी, एक मिनट सुशील जी से समझ लेता हूँ।
जवाब लीजिए।
सुशील जी, एक नई लाइन खड़ी हो जाएगी, एक नया मुद्दा और बीच में आ जाएगा कि अब इसको संविधान संशोधन, वैसे भी बावन प्रतिशत की बात जो कही जा रही, जब हम कानून को देखते हैं तो थोड़ा सा मुश्किल उसमें नजर आता है यदि बात संवैधानिक तरीके से करें, रास्ता कैसे निकलेगा?
नहीं देखिए, एक रास्ता तो यह है कि संविधान संशोधन के तहत जो है फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा के आरक्षण की बात की जा सकती है, तो वो एक पेचीदा रास्ता भी है, उसमें सारे दल एकमत होते कि नहीं होते, उसमें संख्या बल बहुत महत्व करे। दूसरा रास्ता यह है कि जो जो ये राज्य सरकार अपनाने जा रही है कि मध्य प्रदेश में आदिवासी ओ बी सी की गणना करवा रही है, तो पॉपुलेशन के आधार पर ये कोर्ट में पक्ष रखेंगे और उसके बाद न्यायालय फैसला करेगा कि क्या उस आधार पर आरक्षण दिया जा सके, क्योंकि कुछ राज्यों में है ये आरक्षण पचास परसेंट से ज़्यादा का दिया हुआ है।
हम्म
उसका भी जो है विधि विशेषज्ञ के माध्यम से अध्ययन करा के देखना पड़ेगा कि उन्होंने किस रास्ते से जो है ये अपना आरक्षण दे रखा है। लेकिन अभी जो रास्ता अपनाया गया था वो रास्ता दोनों ही दलों ने, दोनों ही सरकारों ने बल्कि बहुत गलत तरीके से किया था। इस तरीके से करके आपने अपनी सरकार की छिछालेदार कराई है, चाहे कांग्रेस की हो चाहे बीजेपी की हो, और ऐसे आप किसी एक बड़े समूह के साथ इस तरीके से उनको एक तरह से उनका भी उपहास ही उड़ाया आपने।
हम्म
आपने आरक्षण दिया भी और आरक्षण दे भी नहीं पाए, आपको कोर्ट से जो है वो आरक्षण, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण ये है कि यदि कोई भी अध्यादेश या कोई भी कानून विधि सम्मत होता तो सुप्रीम कोर्ट फिर कोई भी कोर्ट में चला जाए, कोई भी व्यक्ति, कोई भी संस्था, वो उसको निरस्त क्यों करेगी? आपके अध्यादेश में ही कमी होगी, इस कारण उसे निरस्त किया गया। जैसा कि कांग्रेस का था कि सत्ताईस फीसदी आपने राजपत्र में ही लिखा हुआ था, तो सत्ताईस फीसदी आबादी और सत्ताईस फीसदी आरक्षण, ये कैसे संभव हो सकता है?
हम्म
तो ये ये तकनीकी जो त्रुटि, अब इसे लापरवाही कह लीजिए या जानबूझ के किया गया कृत्य कह लीजिए, इसीलिए दोनों दल जो है घबराए हुए हैं और ओ बी सी को साधने के लिए एक दूसरे की पोल खोलने के लिए अपने अपने मुद्दे लेके जा रहे हैं, अपने अपने आरोप लेकर उनके बीच जाएंगे।
संभव नहीं
अब ये तो ओ बी सी वर्ग को तय करना है कि वो किसके कहने में आती है और किसकी बात मानती है और किसकी बात को नहीं मानती है।
कहने में। हम्म बिल्कुल। आशीष जी आप कुछ कह रहे थे? आशीष जी
देखिए, एक तो मैं अपने काबिल मित्र को ज़रा कुछ उनके तथ्य हैं उनको सही करना चाहता हूँ। इन्होंने मनमोहन नागर की बात की तो सबसे पहले तो ये जो डेट है वो सोलह नहीं है, वो सत्रह बारह है।
सत्रह है।
और इस पिटिशनर में for petitioners mister Vivek Kumar Tankha senior advocate, जो एक वकील के हैसियत पे कांग्रेस के एक बड़े नेता और राज्यसभा सांसद की हैसियत पर वहां पर थे और लगातार वक्तव्य दे रहे थे कि वे उसको रुकवाने का प्रयास कर रहे हैं। तो इससे कांग्रेसी कैसे भाग सकते हैं? ये तो बिन पैंदी के लोटे की तरह तय ही नहीं कर पाए। कभी कहते थे कि हम गए हैं, कभी कहते थे हम गए नहीं भी हैं तो भी हम गए हैं, फिर कहते थे कि जो गए हैं उनको समर्थन करेंगे। कुल मिला के चोर की दाढ़ी में तिनका वाली स्थिति थी।
मोहन नागर तो आपके आदमी है भाई, संदीप पटेल तो हैं।
अब इन्होंने कहा सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण चाहिए तो केंद्र सरकार कोई अध्यादेश ले आए। तो मुझे बताएं कि सत्तर मुझे ये बता दें कि सत्तर साल तक इस देश में पचास साल तक इन्होंने शासन किया। हम तो इसीलिए तो आरोप लगाते हैं कि इन्होंने एक परिवार के महिमा मंडन के अलावा कुछ किया ही नहीं। इन्होंने पिछड़े वर्ग के लिए अगर उसी समय रास्ता प्रशस्त कर दिया होता तो इतनी तकलीफ नहीं होती। अब आदरणीय सुशील शर्मा जी मेरे बड़े भाई हैं, बहुत सम्मान करता हूं, उन्होंने कहा देखिए उपहास उड़ाया, मुझे शायद इस शब्द से आपत्ति है। आपत्ति इसलिए है कि भारतीय जनता पार्टी ने पूरी तैयारी से उस जनसंख्या को चौवन परसेंट बताकर ही इस आरक्षण को अमली जामा पहनाया था। अब चूंकि सबसे पहले तो मैं बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने इसको स्थगित नहीं किया, इसको निरस्त नहीं किया है, अभी स्टे दिया है और इसको पूरा करने के लिए कुछ और प्रक्रियाएं बताई हैं जो हम हमने उसकी गति दे दी है।
हम्म राज्य निर्वाचन आयोग ने चुनाव निरस्त किया है। जी
तो भारतीय जनता पार्टी तो पूरी तरह प्रतिबद्ध है और हमने तो उसको जहां जहां पर स्टे नहीं है वहां वहां पर लागू भी कर दिया है। तो हम सवाल हमारी मंशा पर नहीं होने चाहिए। मैं दोबारा कहता हूं कि अगर कांग्रेसी षड्यंत्र के तहत अगर न्यायपालिका में जाकर अपनी प्रत्याशित हार से इस चुनाव को रुकवाने के लिए नहीं प्रयास करते तो मध्य प्रदेश में पंचायत चुनावों को इस देश में पहली बार सत्ताईस प्रतिशत पिछड़ों को आरक्षण मिलता, ताकि एक नजीर बनती और दूसरी जगहों का भी रास्ता खुलता।
जी हम्म
परंतु ये कांग्रेस है ना,
एक
हम्म
इनकी तो पिछड़े वर्ग से कुछ पुरानी अदावत है। अभी आपने अरुण यादव को देखा होगा, उनकी फसल ही लूट ली इन लोगों ने, उनके पिताजी के साथ किस तरीके से दिग्विजय सिंह जी ने अत्याचार किया था। तो कांग्रेस तो सदैव पिछड़े वर्ग के साथ अत्याचार करती रही है और इस बार भी किया है।
ठीक है जी।
देख देखिए, कमलनाथ जी ने स्पष्ट कहा कि जो भी हुआ, लेकिन आज इस सदन में बात हो कि पिछड़े वर्ग को आरक्षण कैसे मिले और उसके लिए सरकार पहल करे।
हाँ फिरोज,
कांग्रेस ने मांग की तो ये याचिका लेके गए।
और कमलनाथ ने हाथ नहीं उठाया उस समर्थन में।
और एक बात, दूसरी बात, उन्नीस सौ पंचानवे में दिग्विजय सिंह जी की सरकार पंचायती राज अधिनियम लाई, वही अधिनियम छत्तीसगढ़ में लागू हुए और आज छत्तीसगढ़ में लोग वहां चुनाव हुए और पिछड़े वर्ग को आरक्षण मिला, क्योंकि वहां की सरकार जो थी ना वो उल्टे सीधे गूदागादी नहीं कर रही थी। वहां की सरकार ने जो नहीं, यहाँ इनकी सरकार ने गूदागादी की।
तो या, यहाँ यहाँ मतलब आपकी सरकार ने गुदागादी कर दी क्या? अच्छा
अगर दो हज़ार उन्नीस के परिसीमन और रोटेशन प्रक्रिया पर ये चुनाव कराते कोई नहीं जाता कोर्ट। एक बात और एक बात बताइए, अरे आप मुझे ये बता दीजिए, अरे भाई मुझे
वहां पर भारतीय जनता पार्टी ने आपके जैसे रोड़े नहीं अटकाए। और आप बताइए वहां पे सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण मिला है क्या पिछड़ों को?
आप ये बताइए मुझे, आप मुझे ये बताइए, आप तो ये बताइए मुझे, आप तो ये बताइए, आपने क्यों रोटेशन को रो, रोटेशन पे रोक लगाई, क्यों चाहते थे आप?
छत्तीसगढ़ में आपकी सरकार है, देखिए आपकी चोरी तो यहीं से पकड़ी गई। आपने दिया क्या सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण नहीं दिया ना।
और आपने नगरीय निकाय क्यों रोक दिए?
अब मध्य प्रदेश की जनता और जो दर्शक देख रहे होंगे उनसे आपके मंसूबों को स्पष्टता हो गई होगी।
वहां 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 नगरीय निकाय क्यों रोक दिए आपने? अरे वहां वहां आदिवासी पॉपुलेशन पचास परसेंट से ज्यादा है।
सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण आपने छत्तीसगढ़ में नहीं दिया, यह आपकी प्रतिबद्धता बताती है।
अरे भाई वहाँ S C S T पॉपुलेशन पचास परसेंट से ज्यादा है। हर स्टेट की अपनी अपनी वो अपनी अपनी जो है कास्ट समीकरण है। आप कहाँ लगे हैं वहां की बात?
तो फिर आप केंद्र में कैसे प्रस्ताव पारित करने के लिए बोल रहे हैं?
और ये बताइए, और अरे आप तो मुझे ये बताइए, छह लाख पिछड़े वर्ग के लोगों को छात्रवृत्ति नहीं मिलती बच्चों को। आप ये बताइए कि आ, आप ये बताइए कि ये है ना, आप पिछड़े वर्ग को जो दिग्विजय सिंह जी ने सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण दिया था वो गिर पड़ा।
फिर आप मोदी जी से कैसे प्रस्ताव पारित कराना चाहते हैं पिछड़े वर्ग के लिए?
दो तीन तीन पिछड़े वर्ग के मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी देती है, लेकिन पिछड़े वर्ग के लिए सत्ताईस प्रतिशत का कानून विधानसभा में नहीं आता।
नहीं लेकिन लेकिन अभी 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 अभी
अब तो वो कानून है सत्ताईस प्रतिशत का, कोई सरकार उसको गिरा नहीं सकती, कोई कोर्ट।
नहीं अभी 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 सरकार ले अभी सरकार लेकर आई, बोल रही पी एस सी में हम दे रहे हैं सत्ताईस फीसदी आरक्षण, कई ऐसी नौकरी अभी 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 घोषणा की कुछ दिन पहले जी।
कैसे दे रहे हैं भाई? हाँ तो कैसे दे रहे हैं? कमलनाथ जी ने जो सत्ताईस प्रतिशत का आरक्षण पारित कराया था विधानसभा से, वो कानून बना है।
अरे नीट में दे दिया, नीट में दे दिया और उन सभी नौकरियों में दे दिया जहां पर स्टे नहीं
हमारी विधानसभा से बढ़कर हाई कोर्ट नहीं हो सकता
ठीक
है।
भाई। जहां तो दिया ना, वो किसने दिया? कमलनाथ जी ने। आप क्यों नहीं कर पाए ये काम सोलह साल में? पिछड़े वर्ग के तीन तीन मुख्यमंत्री क्यों नहीं कर पाए इस काम को? डबल इंजन के दो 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 पिछड़े वर्ग के प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री ये काम सोलह साल में क्यों नहीं कर पाए?
नीट में किसने दिया?
ठीक है, समझ आ रहा है, समझ समझ आ रहा है जी, ठीक।
हमारा तो सवाल वो है। कमलनाथ जी ने जो किया वो आज फायदा मिल रहा है। कहीं पेचीदगियां हैं, उन पेचीदगियों को दूर करे या तो भारतीय जनता पार्टी कर ले, नहीं तो कांग्रेस आके करके दिखाएगी।
नहीं, आपने सदन में कहा है, विधानसभा में दोनों मिलके कर लीजिए, चलिए ठीक है।
है।
सुशील शर्मा जी, ये तो समझ आ रहा है कि बताएंगे दोनों कि सत्ताईस फीसदी आरक्षण की बात हमने भी की, आपने भी की, लेकिन सवाल यह है कि जो चुनाव टल गए, जिसको लेकर लोग उम्मीद लगाकर बैठे थे कि शायद चुनाव हो जाएंगे, अब एक लंबा इंतजार फिर दिखाई देता। और जिस तरह से जब तक ये पोल खोल चलता रहेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटीशन लगी है, तीन तारीख को उसमें सुनवाई होगी और फिर बातें सामने आएंगी, चीजें बदलेंगी, बात आरक्षण की होगी, बात परिसीमन की होगी।
देखिए मनोज जी, दो बातें हैं। पहला तो ये है कि चाहे बीजेपी की सरकार रही हो चाहे कांग्रेस की सरकार रही हो, देखिए सरकार में मुख्यमंत्री हो या मंत्री हो, उनका काम है निर्देश देना, उनका काम है जनहित में काम की बात करना। लेकिन ये पूरा विधि सम्मत है कि नहीं, ये देखने का काम किसका था? ये मध्य प्रदेश सरकार के विधि विभाग का काम था कि यदि मुख्यमंत्री ऐलान कर रहे हैं, सत्ताईस फीसदी आरक्षण की बात कर रहे हैं, तो क्या वो विधि सम्मत होगा? यदि वो तैयारी प्रॉपर की गई होती तो मुझे लगता है कि ये स्थिति नहीं बनती। जैसा आशीष जी कह रहे हैं, बहुत विद्वान प्रवक्ता हैं बीजेपी के, लेकिन वो इस बात का जवाब नहीं दे रहे। अगर कांग्रेस आरक्षण को लेकर भी गई थी तो वो आरक्षण विधि सम्मत था कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने कांग्रेस के कहने पे निरस्त किया है या विधि सम्मत नहीं था इस कारण निरस्त किया है, बड़ा सवाल ये है। तो ये और इसमें देखिए राज्य निर्वाचन आयोग ने भी जो है अपना जो है निष्पक्षता नहीं दिखाई। अगर वो भी निष्पक्षता दिखाते, वो भी विधि सम्मत काम करते तो ये इस तरीके की परिस्थितियां मध्य प्रदेश में निर्मित नहीं होती। सत्ताईस फीसदी आरक्षण के साथ ही चुनाव होता, बड़ा भले थोड़ा समय लग जाता, लेकिन एक प्रॉपर निश्चित प्रक्रिया के तहत आप जाते तो कोर्ट में भी आपको जो है इस तरीके की स्थिति का सामना नहीं करना पड़ता।
हम्म बिल्कुल आप ठीक कह रहे हो, शायद यही स्थिति बनी है जिसके कारण आज दोनों दल ये कह रहे हैं कि हम पोल खोलेंगे। अब किसकी पोल खोलेगी? आप सभी मेहमानों को बहुत बहुत धन्यवाद, आप मेरे साथ जुड़े। लेकिन मध्य प्रदेश में एक बार फिर पंचायत चुनाव को लेकर चर्चा चलती रहेगी, क्योंकि कांग्रेस ये कह रही है कि हम पोल खोलेंगे और भारतीय जनता पार्टी निकल भी पड़ी है बताने के लिए कि सत्ताईस फीसदी ओबीसी का आरक्षण किसने रोका, किसके कारण पंचायत के चुनाव रुके। लेकिन अब जनता है, बहुत समझदार है, सोशल मीडिया का दौर है, हर हाथ में मोबाइल है, तमाम तरह की चीज़ें समझती है कि किसके कारण चुनाव रुके। अब वो किसकी बात समझ पाएगी, बीजेपी की या कांग्रेस की? लेकिन असली जो बात सामने आएगी वो तीन तारीख को जब अगली सुनवाई होगी सुप्रीम कोर्ट में, तो समझ आएगा कि गलती कहाँ हुई और सुप्रीम कोर्ट कहाँ अपनी बात रखने वाला है। आज इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, बने रहिए Bansal News पर। आगे देखिए छत्तीसगढ़ आज का मुद्दा में बारिश की आफत पर जारी सियासत। नमस्कार।